दोस्तों, आज हम कर्क लग्न वालों के लिए गुडलक बताएँगे। अगर आपको नींद ना आ रही हो तो आप शंख सिराने रखें, सफ़ेद रंग का शंख हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। बेडरूम में कांच की चीज़ें ना रखें। जब आपके घर में चावल पक रहा हो तो उसमें एक दो दाने इलायची के या फिर दो तुलसी के पत्ते डाल दें, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अगर घर में ज़्यादा क्लेश हो रहा हो तो हर कमरे के कोने में कांच के बर्तन में नमक रखें और हर महीने बदलते रहें। शिवजी को पंद्रह दिनों तक गंगा जल चढ़ाएँ, थोड़ा सा प्रतीकात्मक रूप में। अगर आपके, आप देखिएगा आपके पति गलत रास्ते पे नहीं जाएँगे, आप प्रार्थना कीजिएगा। अगर आपके घुटने में ज़रूरत से ज़्यादा दर्द रहता हो, दोनों पैरों के अंगूठे में आप चांदी का छल्ला पहने। अगर आप नहीं पहन रहे हैं, चांदी की अंगूठी भी पहन सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप सफ़ेद धागा बांध लें। भोजन में पनीर का सेवन जरूर करें, हड्डी की समस्या नहीं होगी। अगर आप नाम यश चाहते हैं तो रविवार को लाल चंदन का टुकड़ा रेशमी धागे में बांधकर आप अपने पास रख लें। अगर आप नज़र दोष से परेशान हैं तो हर शनिवार को पानी में हर्रे फूलने दे दें और रविवार को लाल धागे में गूंथ कर बच्चे के बैग में, पैंट में आप कहीं भी रख दीजिए, नज़र नहीं लगेगी बच्चे को, बच्चे के पास रहना चाहिए। नियमित रूप से माँ काली को गुड़हल के फूल अर्पित करने से शत्रु और विरोधी शांत रहते हैं और आपके साहस में वृद्धि होगी। ऐसे तो आप साहसी होते हैं। शनि दिक्कत दे रहा है तो भगवान कृष्ण की उपासना करें। मंगल के कारण आत्मविश्वास की कमी हो तो रोज लाल चंदन का गोल तिलक अपने माथे पर लगाएं, आपको लाभ होगा। Thank you दोस्तों।